आज किस वीडियो में आपको स्वागत है और आज है मैं सीखेंगे कि Amazon पे B2B account को कैसे बनाया जाता है Google पे आएंग और यहां type करेंगे आप Amazon business account फिर तो नीचे नीच आएंगे आपको याला link मिलेगा business.amazon.in ठीक है तो यहां पे click करेंगे यह B2B वाग लिंक अब यह B2B क्या होता है देखिए Amazon B2B मतलब होता है Amazon business to business यहां पे दबायेंगे create a free account अब यहां पे पूछा जा रहा है कि आपकी मुझे से पूछा जा रहा है कि आपकी यह यह email ID है यह आपके जो है personal account के लिए यूज कर जा रही है हो सकता आपको भी ऐसे बोड़े आपकी विगर personal account के लिए आप इसी ID के साथ चलना चाहते हैं कि दूसरी email ID यूज करेंगे तो यह आपको देखना ठीक है अब अपने इसाथ देख लेंगे अगर इस email ID के साथ जाना है तो दबाएंगे begin account conversion और या फिर आप यहां क्लिक करेंगे use a different email ID ठीक है मैं इसी email ID के साथ जाना चाहते हूंगा मैं यहां क्लिक कर देता हूं begin account conversion और यहां दबाएंगे यहां दबाएंगे convert to a business account अब यहां पर पासफट डालेंगे जो भी होगा email ID का जिससे Amazon ID बनाई है जो पासफट से यहां OTP डालेंगे मैं भी डाल देता हूं OTP आपको अपने contact information डालेंगे मतलब आपका first and last name डालेंगे अपना अपना business phone number डालेंगे जो भी आपका अपने जापते डालेंगे business information अब business information में license type होगा वो डालेंगे मतलब की जी एस्टी ट्रेंट business pen तो मैं जी एस्टी डालूंगा एक है यहां आपको अपना GST number डालना है तो मैं अब इन जी एस्टी नम्बर यह निकाल लेता हूं एक बास करते हैं वीडियो को तो मैंने अपना जिएस्ट नमबर डाल दे, वेलिडेट दबा दूँगा, जिब मैं अपने वेलिडेट दबाऊंगा, तो automatically business name आ जाएगा, जो भी होगा, automatically आपका address, postal code, city का नाम, state का नाम सब आ जाएगा, फिर आप दबाएंगे create business, अभी process होड़ा है, थोड़ा time लगेगा, दोस्तो हमारा जो Amazon business account है, वो successfully create हो चुका है, ये था हमारा Amazon B2B का tutorial है, तो आज किस वीडियो में इता ही था, thank you